हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का AMAZING HISTORY चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त स्मित प्रजापति और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं भारत की परमाणु विद्या के जनक कहे जाने वाले डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के बारे में, जिससे अमेरिका को भी डर लगने लगा था। आखिर ऐसा क्या किया था डॉक्टर होमी भाभा ने जिससे अमेरिका भी डरता था? चलिए जानते हैं इस वीडियो में।
होमी जहांगीर भाभा का जन्म 30 अक्टूबर 1909 को मुंबई के एक धनी पारसी परिवार में हुआ था। उनके पिता जहांगीर होरमुसजी भाभा एक नामचीन वकील थे। होमी भाभा की माता का नाम मेहरीन था। होमी भाभा की शुरुआती पढ़ाई कैथेड्रल स्कूल में हुई और फिर 15 साल की उम्र में एल्फिंस्टन कॉलेज में पढ़ाई शुरू कर दी थी। इसके बाद रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में आगे पढ़ाई की थी। उनके पिता की इच्छा के चलते वे इंजीनियरिंग करने के लिए कैम्ब्रिज चले गए थे। उन्होंने 1932 में अपने परिवार को एक पत्र में लिखा था, इंजीनियरिंग व्यवसाय के लिए मेरे लिए कोई चीज़ ही नहीं है। इंजीनियरिंग के बाद वे अपने परिवार की अनुमति लेकर भौतिक विज्ञान की पढ़ाई करने लगे थे और सन 1934 में भौतिक परमाणु शास्त्र में उन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि भी प्राप्त कर ली थी। डॉक्टर होमी भाभा के पहले research paper the absorption of cosmic radiation ने 1934 में न्यूटन की तीन साल की शिष्यवृत्ति भी उन्हें दिलाई थी। उन्होंने उस समय नोबेल पारितोषिक विजेता नील्स बोर के साथ भी काम किया था। वह उन्नीस सौ उनचालीस तक द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ तब तक कैम्ब्रिज में ही अपना काम करते रहे थे, लेकिन सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस में वे भारत लौट आए। तब उन्होंने भारत में सी वी रामन के नेतृत्व वाले इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में चले गए थे। वहां उन्होंने कॉस्मिक रे यूनिट भी शुरू किया था। 20 मार्च 1941 को उन्हें रॉयल सोसाइटी का फेलो भी चुना गया था। इस समय दौरान डॉक्टर होमी भाभा ने कांग्रेस नेता मुख्यतः पंडित जवाहरलाल नेहरू को समझाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी कि न्यूक्लियर एनर्जी ही एनर्जी का फ्यूचर है। 1945 तक उन्होंने जे आर डी टाटा को भी एटॉमिक एनर्जी के भविष्य के बारे में समझाकर उन्हें Tata institute of fundamental research की स्थापना करने के लिए भी मना लिया था, जिसके वे फाउंडर एवं अध्यक्ष भी बने थे। और तब 1945 में शुरुआत हुई टी I F R की। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद होने के पहले ही डॉक्टर होमी भाभा ने देश को ऊर्जा के क्षेत्र में संपन्न बनाने के लिए अपने सपने को पूरा करने का काम शुरू कर दिया था। उस समय आज़ादी के पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो संभवित पहले प्रधानमंत्री थे, उन्हें डॉक्टर होमी भाभा ने न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में समझा दिया था। और उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद होते ही भाभा ने प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को पत्र लिखा और अपना तर्क दिया था।
उन्होंने लिखा, अगले कुछ दशकों के भीतर ही परमाणु ऊर्जा अर्थव्यवस्था और देश के उद्योग में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। अगर भारत विकसित देशों से पीछे नहीं रहना चाहता तो उन्हें इस शाखा को विकसित करना ही होगा। डॉक्टर होमी भाभा जिस भारत में न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में कोई जानता भी नहीं था, तब यह बात कर रहे थे, इसलिए काफ़ी सारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की नज़र भी उन पर बनी हुई थी, जिसके चलते पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत की एटॉमिक एनर्जी कमीशन का गठन सन 1948 में करवाया, जिसके पहले अध्यक्ष डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा बने। सन उन्नीस सौ इक्यावन में भारत विज्ञान कांग्रेस के अध्यक्ष भी वे बने थे। उन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू के सामने केवल पाँच ही वर्ष में भारत का पहला परमाणु रिएक्टर बनाने का प्रस्ताव रखा था, जिसे तो पहले वे पूरा नहीं कर पाए और बाद में सन उन्नीस सौ चौपन में ट्रॉम्बे में एक एटॉमिक एनर्जी एस्टेब्लिशमेंट ट्रॉम्बे शुरू किया और उसी वर्ष डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी भी शुरू कर दिया था। सन उन्नीस सौ चौपन में उन्हें पद्म भूषण भी मिला। सन 1955 में वे जिनीवा में यूनाइटेड नेशंस की सभा के अध्यक्ष के रूप में भी चुने गए, जो परमाणु ऊर्जा की शांतिपूर्ण उपयोगिता के लिए हुआ था। और बाद में उन्होंने 4 अगस्त 1956 को भारत का पहला परमाणु रिएक्टर बना दिया, जिसका उद्घाटन भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया और उसे अप्सरा नाम भी दिया, जो एशिया का पहला परमाणु रिएक्टर था और एक मेगावाट पर वह क्रिटिकल हुआ था। यानी कि आज़ादी के केवल नौ साल बाद ही भारत परमाणु शक्ति की दिशा में आगे बढ़ चुका था और यह विषय अंतर्राष्ट्रीय सेवा संस्थाएं, खासकर CIA, सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, जो अमेरिका की खुफिया एजेंसी है, उसकी नज़र में आ रहा था। सन 1960 से लेकर तिरसठ तक International Union of Pure and Applied Physics के वे अध्यक्ष भी रह चुके थे। सन उन्नीस सौ बासठ को चीन के सामने युद्ध के वक्त ही डॉक्टर होमी भाभा भारत को परमाणु बम से संपन्न देश बनाना चाहते थे। अगर ऐसा होता तो चीन हमसे युद्ध ही ना करता। उस समय उन्होंने काफ़ी खुलकर परमाणु बम बनाने की बात की थी। सन 1965 में वे अपने वॉशिंगटन दौरे के वक्त डॉक्टर होमी भाभा ने कहा, अगर भारत मुझे छूट दे तो मैं केवल 18 महीने में ही परमाणु बम बना सकता हूँ और यूएस की ब्लूप्रिंट के साथ तो केवल छः ही महीने में, जो एक आघातजनक निवेदन था बाकी देशों के लिए, क्योंकि वह लोग समझते थे कि यह देश तो कुछ ही सालों में बर्बाद हो जाएगा और वहीं हमारे यहाँ इतने महान वैज्ञानिक भी हुए थे जो इतने कम समय में ही परमाणु बम बनाने की क्षमता रखते थे, जो वाकई काबिल तारीफ बात थी। डॉक्टर होमी भाभा ने पंडित जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री दोनों के विज्ञान सचिव के रूप में भी काम किया था।
डॉक्टर होमी भाभा भौतिक विज्ञान के उपरांत ओपेरा हाउस और शास्त्रीय संगीत सुनने में और चित्रकारी करने में भी रुचि रखते थे।
यह निवेदन देने के अगले ही साल कहने को तो DR HOMI भाभा की मृत्यु एयर इंडिया 101 जो 24 जनवरी 1966 को जिनीवा जाते वक्त आल्प्स की पहाड़ियों में माउंट ब्लैक के पास क्रैश हो गया, उसमें हुई थी। उस समय उस प्लेन में सवार सभी 117 पैसेंजर्स की मृत्यु हो गई थी। लेकिन इससे ठीक तेरह दिन पहले भारत के उस समय के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की भी मृत्यु हो गई थी, जो एक आम बात नहीं थी। ग्रेगरी डगलस जो एक रिपोर्टर थी, जिन्होंने चार साल तक CIA के ऑपरेटिव रह चुके रॉबर्ट क्रॉली के साथ बातचीत की थी। डगलस ने क्रॉली के निवेदन से कहा था कि CIA कभी भारत को परमाणु सशक्त देश नहीं बनने देना चाहता था। इसलिए परमाणु कार्यक्रम को विफल करने के लिए भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और बाद में डॉक्टर होमी भाभा की कथित मृत्यु हो गई थी।
क्योंकि उस समय यूएस पाकिस्तान के पूरे सपोर्ट में था
और वहीं वह भारत को परमाणु सशक्त देश न बनने देने की फिराक में भी था। उस समय भारत और यूएस के संबंध भी कुछ खास ठीक नहीं थे और वहीं रशिया के साथ भारत काफ़ी मैत्री रखता था। यूएस एक उभरती हुई लोकशाही जो रशिया का साथ दे ऐसा मानना ही नहीं चाहता था। ऐसा भी मानना है कि उस विमान को पहाड़ियों पर बम से उड़ाया गया था और ख़ास तौर पर बर्फीली पहाड़ियाँ ही चुनी गई थी, जहां प्लेन क्रैश के वक्त ज़रूरी उपकरण जैसे ब्लैक बॉक्स भी न मिल सका।
भारत के उस समय के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और बाद में डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा की कथित मृत्यु एक चर्चा का विषय आज भी बना हुआ है, जिसके बारे में कोई भी कुछ ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन सबकी कथित उंगलियां CIA की ओर ही उठ रही है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। नीचे दिया गया सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।